hello dear friends, आप देख रहे हैं allstudyeasily चैनल। देखिए, परसों नरसों आपका विज्ञान का यानी कि साइंस का एग्ज़ाम होने वाला है। तो देखिए, मैंने कुछ साइंस का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर बताए जो इस बार Uttarakhand board में जरूर आएंगे, तो आप इन सब चीज़ों को पढ़ लीजिएगा, ठीक है। देखिए, हमारा पहला क्वेश्चन है, चिपको आंदोलन की शुरुआत कब और कहाँ हुई? ठीक है, तो इसका आंसर लिखा है, आप इसको पढ़ लीजिएगा। कल भी मैंने हिंदी पे एक वीडियो डाली थी, हिंदी में जो जो मैंने क्वेश्चन आंसर बताए थे वो सारे क्वेश्चन आंसर आज के पेपर में आए हैं। तो इसीलिए जो मैं साइंस में बता रही हूँ आप उनको रेडी कर लीजिएगा, क्योंकि परसों आ सकते हैं। देखिए, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऊर्जा के अन-, अनवीकरणीय स्रोतों के दो उदाहरण दो। ठीक है, तो कोयला एवं पेट्रोलियम है, तो आप इसको भी पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए तीसरा क्वेश्चन है, पर्यावरण को बचाने के लिए तीन आर एस के नाम बताइए। तो ये इनका आंसर है, आप इसको भी पढ़ लीजिएगा, ये क्वेश्चन आंसर जरूरी ही आते हैं। ठीक है, सी एफ सी का पूरा नाम, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ये हर साल पूछा जाता है क्वेश्चन। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए ये क्वेश्चन कोलीफॉर्म क्या है, ये मेरे टाइम में भी जब मैंने एग्जाम दिया था तब भी ये क्वेश्चन आया था, तो आप इसको रेडी कर लीजिएगा। ओके, देखिए ये भी Uttarakhand board में आया है, तो आप इसको भी पढ़ लीजिएगा। पराबैंगनी विकिरण में मानव शरीर को क्या क्षति होती है? ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओजोन परत की क्षति का मुख्य कारण क्या है? ये क्वेश्चन भी आने की संभावना है, ये सारे क्वेश्चन हर साल पूछे जाते हैं, तो आप इनको भी पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए सी एन जी का पूरा नाम लिखिए। तो सी एन जी की फुल फॉर्म हमेशा ये पूछता है, ठीक है। और अगर आपको और भी क्वेश्चन आंसर चाहिए तो आप मेरी playlist चेक कर सकते हैं, वहाँ पर साइंस के आपको Uttarakhand board में जो जो क्वेश्चन आते हैं वो सब आपको मिल जाएंगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, टिहरी बांध किस नदी पर बनाया गया है? ये एस एस टी मत-, मतलब कि सामाजिक ज्ञान में भी आता है और साइंस में भी आता है 10th class में, ठीक है। सरदार सरोवर बांध, बांध का निर्माण किस नदी पर किया गया है? तो ये क्वेश्चन भी आता है। ये देखिए, पवन चक्की की, की किस गति से विद्युत उत्पन्न की जाती है? ये देखिए, मोटर की शक्ति को कौन बढ़ाता है? ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, गैल्वेनोमीटर किसे कहते हैं? तो ये सब मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये जरूर ही आते हैं। ओके, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, विद्युत चुंबकीय प्रेरण किसे कहते हैं? शॉर्ट सर्किट क्या होता है? ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, जब फ्यूज उड़ जाता है तो क्या होता है? ये सारे क्वेश्चन पहले आ चुके हैं एग्जाम में, ठीक है। विद्युत शक्ति की व्यवहारिक इकाइयों के नाम बताओ, विद्युत शक्ति के मात्रक के नाम बताओ। तो ये क्वेश्चन क्या है, घुमा के भी पूछा है, ये देखना आने की पूरी पूरी संभावना है।
मैक्सवेल का कॉर्क स्क्रूज नियम क्या है, ये भी आता है क्वेश्चन। सबसे ज़्यादा पूछे पूछा जाने वाला क्वेश्चन है फ्लेमिंग का दक्षिण हाथ का नियम, ठीक है, आप इसको पढ़ लीजिएगा, इसका स्क्रीनशॉट ले लो। ये दक्षिण हस्त अंग अंगुष्ठ नियम, ये क्वेश्चन भी आता है और ये चित्र बना के आपसे पूछता है। ओके, फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम, यह है फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें और इसको पढ़ लीजिएगा, सब ये क्वेश्चंस आएंगे ही। किसी कुंडली में विद्युत धारा प्रेरित करने के विभिन्न ढंग स्पष्ट कीजिए। एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं है ये जो Uttarakhand board में ना आया हो, ये सारे क्वेश्चन Uttarakhand board में आए हैं। ओके, विद्युत जनित का सिद्धांत लिखिए, ये सब मैंने पेपर से ही टिक लगा रखे हैं, ये सारे पेपर में आ रखे हैं क्वेश्चन। किसी छड़ चुंबक के चारों ओर चुंबकीय रेखीय रेखाएं खींचिए, ये भी आता है आपके दो नंबर के क्वेश्चन में, इनको भी आप पढ़ लीजिएगा। विद्युत जनित्र क्या है ये भी पूछता है, ट्रांसफार्मर क्या है, प्रत्यावर्ती धारा क्या है, दिष्ट धारा क्या है, ये सारे क्वेश्चंस आते हैं। स्नो का नियम, ठीक है, ये सारे क्वेश्चंस आते हैं, एक एक नंबर के क्वेश्चन में आते हैं क्वेश्चन। देखिए न्यूमेरिकल भी क्वेश्चन में, ये फिजिक्स के क्वेश्चन आते हैं। दो चालक जिनका प्रतिरोध क्रमशः चालीस ओम तथा आठ ओम है, समांतर क्रम में जोड़े गए हैं, उसका संयुक्त प्रतिरोध ज्ञात करो। तो आप ये सब निकालना पड़ेगा आपको। ओके, दो नंबर के क्वेश्चन में ये आता है। एक ये है न्यूमेरिकल, ये भी पहले क्वेश्चन आ चुका है। एक विद्युत बल्ब का तंतु जीरो दशमलव चार एम्पियर विद्युत धारा प्राप्त करके तीन घंटे जलता है, आवेश की मात्रा ज्ञात करो। तो बहुत इजी है, आप इसको ट्राई कर लीजिएगा, एक बार प्रैक्टिस कर लीजिएगा, आपको आ जाएगा समझ में। विभवांतर किसे कहते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक नंबर के क्वेश्चन में आता है। एक ये एक नंबर के क्वेश्चन में आता है, विद्युत धारा कितने प्रकार की होती है। तो विद्युत धारा कितने प्रकार की होती है, वन टू, ठीक है, ये देखिए एक नंबर के क्वेश्चन में आता है। विद्युत शक्ति किसे कहते हैं, इसका सूत्र क्या है। तो आप ये क्वेश्चन आंसर लिखेंगे, फिर इसका सूत्र लिख देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत शक्ति की व्यवहारिक इकाइयों के नाम बताओ। क्वेश्चन घुमा के पूछा है, विद्युत शक्ति के मात्रक के नाम बताओ। तो वॉट, किलोवाट तथा megawatt. Okay, most important question, Ohm का, ओम के नियम का सूत्र लिखो, एक नंबर के क्वेश्चन में आता है। विद्युत ऊर्जा किसे कहते हैं, देखिए यहाँ पे पी लिखा है, ये पेपर में आया है। और विद्युत ऊर्जा द्वारा उत्पन्न ऊर्जा के लिए सूत्र लिखो, तो ये दोनों ही question paper में पहले आ चुके हैं। ये देखिए चारों question paper में पहले आ सके आ चुके हैं। ओम किसके बराबर होता है, ओम का नियम किस परिस्थितियों में लागू होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रतिरोध के श्रेणीबद्ध जोड़ने से कुल प्रतिरोध किस सूत्र द्वारा प्रकट किया जाता है, तो ये इसका आंसर है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिरोध के समांतर वृत्त जोड़ने पर कुल प्रतिरोध किस सूत्र द्वारा प्रकट किया जाता है। तो ये चारों question paper में आ चुके हैं, एक एक नंबर के क्वेश्चन है।
देखिए, प्रतिरोध का मात्रक लिखो तो इसका आंसर है ओम। एम्पियर का मात्रक लिखो तो विद्युत धारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत धारा द्वारा उत्पन्न ऊर्जा का सूत्र लिखो। ये अभी देखिए पहले भी आया है, ये फिर भी आया है, ये भी पेपर में आया है। कूलाम का नियम एक नंबर के क्वेश्चन में जरूर आता है, कूलाम का नियम लिखो। ये क्वेश्चन तो हर बार ही आता है। किसी चालक का प्रतिरोध किन किन बातों पर निर्भर करता है, वर्णन कीजिए। ओके, और ये सॉल्व करने को आता है। विद्युत ऊर्जा किसे कहते हैं, इसके मात्रक क्या हैं। ठीक है, तो ये कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर थे जो कि ये फिजिक्स के क्वेश्चन आंसर थे। आइए मैंने बायोलॉजी और केमिस्ट्री के नहीं बताए, ये फिजिक्स के क्वेश्चन आंसर थे। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप इन सबको पढ़ लीजिएगा। डेफिनेटली इसमें से कोई ना कोई तो आपके एग्जाम में आएंगे। ठीक है, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें। Thank you.